नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका भारतिय सस्कृति में दोस्तों आज हम आपको बताएंगे अमरूत की पत्तियों के ऐसे फायदे जो शायद आपने आज तक न सुने हूँ जी हां अमरूत तो हम सब खाते हैं अमरूत जितना फायदे मंद होता है उससे कई अधिक फायदे मंद होती है इसकी पत्तियां जी हां अमरूत की पत्तियों में छिपा हुआ है कई बिमारियों का इलाज हमारी सेहत के लिए कितना फायदे मंद होती हैं अमरूत की पत्तियां ह ताकि हमारे वीडियो की लेटेस्ट जानकारी आपको मिल सके हैं। दोस्तों यदि गठिया की समस्या हूँ तो अमरूत की पत्यों को लेकर उसे अच्छी तरह से कूट कर इसकी लुगदी बना ले। और फिर इसे गर्म करने के बाद गठिया वाली जगह पर लगाएं। ऐसा करने से गठिया का सूजन और दर्द दूर हो जाएगा। अमरूत की पत्यों का जूस नियमित पीना हमारे लीवर की सेहत के लिए अच्छा होता है। या लीवर को साफ रखता है और हमारे बढ़े हुए कॉलेस्ट्रोल के अस्तर को भी कम करता है। फूट पोईजनिंग होने पर अमरूत की पतियों को पीस कर उतका जूस पी लेना चाहिए इससे पाचन तंत्र ठीक होता है और फूट पोईजनिंग की परिशानी भी दूर हो जाती है देंगो की बुखार में बहुत ही फाइदे मंद और लाबदाइक होती हैं अमरूत की पतियों का रस डेंगो के रोगी को पिलाने से बुखार का संक्रमन दूर हो जाता है जी हाँ दोस्तों अमरूत की पत्यों का रस नियमित पिया जाए तो allergy की समस्या खत्म हो जाती है मूह के चालों की समस्या, कथे को अमरूत की पत्यों पर लगा कर उसे चबाएं इस अचो कुपाई से मूह के चाले ठीक हो जाते हैं चेहरे के पिंपल्स, अमरूद की पतियों को लें और उसे पीस कर उसका लेब बना लें, अब इस पेस्ट को नियमे सब्ता में 2-3 निल लगाएं। शुगर की रोगियों के लिए अमरूद की पतियों का चूण पानी के साथ लेना काफी लापकारी होता है, इससे शुगर का बड़ा वास्तर काम हो जाता है। सपने दोश में फाइदे मंद अमरूत की पत्तियों को लें और उसका रस निकाल कर उसमें थोड़ी सी चीनी डाल कर उसका सेवन रात को सोने से पहले करें आप सुबह सूर्य उगने से पहले अमरूत के ताजे पत्तों को लेकर किसी पत्थर पर घिसकर उसका लेव बना ले और नियमित कुछ दिनों तक इस लेव को अपने सेर पर लगाएं दोस्तों अमरूत की पत्तियों के बहुत सारे फायदे हैं जो हमने आपको इस वीडियो में बताएं तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये जानकारी इस जानकारी को जरूरत मन लोगों तक जरूर पहुँचाए धन्यवाद दोस्तों जय हिन जय भारत